मित्रों नमस्कार, दृष्टिकोण के प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। आइए हम लोग, हमारा चल रहा है जीडी का पेपर। जीडी के जो पिछले वर्ष पेपर हुए हैं, आज का ये सोलहवां दिन है, यानी आज सोलहवां पेपर है जो आपको सॉल्व कराया जाएगा। और आइए हम यहाँ पर देखते हैं कि कौन-कौन से ऐसे प्रश्न हैं जो लगातार घुमा फिरा के आपसे पूछे जाते रहते हैं और उनको देखना है। तो चलिए हम लोग पहुँचते हैं अपने प्रश्नों की ओर। प्रश्नों की श्रृंखला यहाँ से प्रारंभ की जाती है। जैसे आज आपका जो प्रश्न है, पहला प्रश्न है वो है, निम्नलिखित में से कौन अपशिष्ट को छोटे कणों में विघटित करता है। आज का जो हमारा पहला प्रश्न है यह है कि निम्न में से कौन अपशिष्ट को छोटे कणों में विघटित करता है, तो इसके बारे में हमें जानना है। तो यहाँ पर विकल्प आपका है, एक सर्वाहारी है, एक शाकाहारी है, एक मांसाहारी है और एक आपका अपर्दाहारी है। ये जो आपके हैं ये छोटे कणों में अपशिष्ट को, अपशिष्ट का मतलब आप समझते होंगे भाई वेस्ट जो हैं आपके, यह which of the following decompose waste into smaller particles, यानी कुछ ऐसे होते हैं जो अपशिष्ट को छोटे-छोटे टुकड़ों में क्या करते हैं, तोड़ देते हैं। जैसे अरविंद भाई एक बार देख लेते हैं, अरविंद पांडे हैं, मौर्य और सुमन हैं और अरविंद। चलिए यहाँ पर उत्तर अरविंद डी दे रहे हैं, बहुत अच्छा भाई, उत्तर भी आपने सही बताया और उत्तर डी है भी आपका सही। यहाँ पर कौन सा उत्तर सही है, अपर्दाहारी आपका क्या है, सही उत्तर है। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें जैसे हम ये देखते हैं, अपर्दाहारी या जिसे हम डिकम्पोजर भी कहते हैं, आप घटक कहते हैं, अपघटक। अपघटक का मतलब हो गया डिकम्पोजर जो आपके होते हैं, इसमें आपके आते हैं जीवाणु, इसमें आपके आते हैं कवक, इसमें आपके क्या आते हैं कवक। जीवाणु और कवक क्या करते हैं, ये जो भी अपशिष्ट आपका होगा, चाहे वनस्पतियों का अपशिष्ट हो या आपका जीवों का अपशिष्ट हो, इन इन्हीं से अपना पोषण भी प्राप्त करते हैं, इन्हीं से अपना क्या करते हैं, पोषण भी प्राप्त करते हैं और साथ ही साथ इन्हें छोटे टुकड़ों में ये क्या करते हैं, विभक्त भी कर देते हैं और जटिल कार्बनिक पदार्थ में उनको क्या करते हैं, बदलते हैं और वह कार्बनिक पदार्थ जो आपका होगा ह्यूमस कहलाता है। यहाँ पर ये ध्यान रखिएगा, यहीं से ये प्रश्न आपका पूछा गया है। ह्यूमस, ह्यूमस जिस मृदा में होता है, मिट्टी में होता है, वह मिट्टी क्या होती है, मृदा उपजाऊ होती है। तो ये है आपका इस प्रश्न की व्याख्या, अपशिष्ट को छोटे कणों में विघटित करता है अपर्दाहारी, या हम कह दें अपघटक, जिन्हें जीवाणु और कवक कहते हैं। इसी में एक आपका जैसे केचुआ होगा, आपका एक जीव केचुआ होता है, और केचुआ क्या करता है, केचुआ आपका किसानों का क्या कहलाता है, केचुआ किसानों का मित्र कहलाता है। किसानों का मित्र आपसे पूछा जाए तो किसानों का मित्र आपका कौन हो गया, केचुआ हो गया। ये भी क्या करता है, मिट्टी को पोली बनाता है, मिट्टी की उर्वरा शक्ति को क्या करता है, बढ़ा देता है। ये हो गया आपका केचुआ। जीवाणु कवक आपके क्या करते हैं, ये छोटे छोटे टुकड़ों में विभक्त करते हैं, इन्हीं से पोषण प्राप्त करते हैं। मृदा में ह्यूमस की मात्रा क्या करते हैं, बढ़ा देते हैं, मृदा में ह्यूमस बढ़ा देते हैं। चलिए आगे हम देखते हैं इसी प्रकार से अगला जो हमारा प्रश्न है, ये जो कभी-कभी ये जो आपका है सर्वाहारी, ये आपका शाकाहारी, मांसाहारी, या जैसे सर्वाहारी ओमनीवोरस है, शाकाहारी जो हर्बीवोरस है, मांसाहारी कार्निवोरस जो आपका है, इनमें कभी-कभी पोषण स्तर के आधार पर भी प्रश्न पूछता है कि उच्च पोषण स्तर किसको प्राप्त होता है, यानी जो अगर हम लिंडेमान के दस प्रतिशत के नियम को आधार मानते हैं तो उस आधार पर सबसे ज़्यादा पोषण किसको मिलता है, कुल ऊर्जा का शाकाहारी को। तो जो ये विकल्प है इस आधार पर आपका शाकाहारी होगा पोषण स्तर में। आगे बढ़ते हैं, अगला जो हमारा प्रश्न है ये हरित क्रांति से फिर आपका एक प्रश्न आया। हरित क्रांति का प्रमुख पहलू ये है कि इसने भारत को बना दिया, क्या बना दिया भाई, भारत को आत्मनिर्भर बना दिया, कि फसलों का सबसे बड़ा आयातक बना दिया, कि फसलों का सबसे बड़ा निर्यातक बना दिया, कि नकदी फसलों का सबसे बड़ा उत्पादक बना दिया। तो ये क्या किया, हरित क्रांति से क्या प्रभाव पड़ा? तो हरित क्रांति पर लगभग आपके देखिए जो भी प्रश्न आए व्याख्या कर दी गई है। और हरित क्रांति के समय जो आपके हैं हमारे देश में प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री, सुब्रमण्यम उस समय कृषि मंत्री थे, और उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में हरित क्रांति शुरू हुई। और ये हरित क्रांति से लाभ आपको मिला गेहूं और चावल, गेहूं और चावल को, और गेहूं और चावल खाद्यान्न फसलें हैं, और इससे भारत को क्या बना दिया, ये आत्मनिर्भर। तो यहाँ पर आपका सही उत्तर क्या हुआ, आत्मनिर्भर हो गया। चलिए भाई, यह मधु हैं, शिवानी सब उत्तर भाई दे रहे हैं। सुमन है, सुमन।
सुमन कह रही हैं I am Bengali, Bengali. चलिए भाई, अब अच्छी बात है, बंगाली समझते हो तब भी अच्छी बात है, लेकिन यहाँ हिंदी या कुछ आपको अंग्रेजी में आपको बताया जाएगा, समझ में आएगा। तो चलिए आगे हम यहाँ पर देखते हैं आत्मनिर्भर हरित क्रांति क्या किया, भारत को आत्मनिर्भर बना दिया। तो यहाँ पर आत्मनिर्भर हमें जानना है। आगे हम चलते हैं, बाकी हरित क्रांति से संबंधित आपके सारे प्रश्न व्याख्या आपको पीछे की जा चुकी है। जैसे हरित क्रांति के जनक नॉर्मन बोरलाग, भारत में एम एस स्वामीनाथन, हरित क्रांति शब्द जो आपका दिया गया ग्रीन रिवोल्यूशन, ये आपका है। हरित क्रांति शब्द विलियम गार्ड का है। भारत के प्रधानमंत्री उस समय लाल बहादुर शास्त्री, वित्त मंत्री सुब्रमण्यम। तो इस प्रकार से लगभग चीज़ें आपको अधिक उत्पादकता वाले बीज का उपयोग करना, जब अधिक उत्पादन हम, हमें चाहिए तो अधिक उर्वरक का भी हम उपयोग करेंगे। मैक्सिको से हम बीजों को ले आए, तो ये सब आपको बता दिया गया। आगे हम लोग बढ़ते हैं। अगला जो हमारा प्रश्न है, अगला है भारत के 2020 के राष्ट्रीय खेलों के लिए शुभंकर कौन था? ये 2020 में राष्ट्रीय खेल हुआ और इस राष्ट्रीय खेल का शुभंकर क्या बनाया गया था? तो ये राष्ट्रीय खेल का जो शुभंकर था उस समय रिबगुला फ्लेम थ्रोटेड बुलबुल, ठीक है, 2020। अब आगे यहाँ पर हम ये देखते हैं कि 2023, 2023 ईस्वी में सैंतीसवां जो आपका राष्ट्रीय खेल है, सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल आपका कहाँ आयोजित हुआ? तो सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल आपका गोवा। यहाँ पर इसका जो शुभंकर आपका है, शुभंकर, शुभंकर आपका बनाया गया मोगा। और जो गौर है, गौर, ये गौर जो आपका है गोवा का राज्य पशु भी है। ये गोवा का क्या है? गोवा का राज्य पशु है। और 2023 में नंबर एक पर कौन सा राज्य? महाराष्ट्र, महाराष्ट्र प्रथम स्थान पर। और दूसरा आपका सर्विसेज, सर्विसेज सेना, ये रेलवे आज से जुड़े हुए लोग जो भी हैं, ये सर्विसेज का स्थान। तो चलिए ये था सैंतीसवां और ये है 2020 का, ये आपका हो गया वर्तमान। और 2024 में अड़तीसवां जो आपका है, 2024 अड़तीसवां, तो अड़तीसवां आपका कहाँ आयोजित होगा? उत्तराखंड, उत्तराखंड। आगे हम बढ़ते हैं। अगला जो हमारा प्रश्न है, भारत की जलवायु को चलिए भाई, उत्तर भी यहाँ पर दीप्ति भी जुड़ चुके हैं, उत्तर सही मिल रहा है। तो आगे हम देखते हैं कि भारत की जलवायु को प्रकार के रूप में वर्णित किया गया। तो यहाँ प्रकार आपको दिया गया मानसूनी, एक ठंडे, एक सूखे और एक बंजर। तो किस आधार पर भारत की जलवायु को क्या किया गया है, भारत की जलवायु को किस प्रकार के रूप में वर्णित किया गया? तो भारत की जलवायु को हम क्या कहते हैं, मानसूनी। देखिए यहाँ पर मानसूनी जलवायु, उत्तर आपका सही हो गया मानसूनी। और भारत की जलवायु को उष्ण कटिबंधी मानसूनी कहा जाता है, उष्ण कटिबंधी मानसूनी। जैसे आपके कई विकल्प दिए हों, उष्णकटिबंधी भी दिया हो, मानसूनी दिया हो, और एक विकल्प आपका ऐसा मिलता हो उष्णकटिबंधी मानसूनी। यहाँ पर सबसे सही आपका क्या हो जाता है कि उष्णकटिबंधी मानसूनी आपकी क्या है, भारत की जलवायु है। अब इस दृष्टि से जैसे जलवायु है तो कैसे ये है, तो जैसे उष्णकटिबंधी हम अक्षांश की दृष्टि से देखते हैं कि अक्षांश की दृष्टि से भारत किसके अंतर्गत आता है, पूरा भारत देश जो है आपका उष्णकटिबंध, क्योंकि लगभग बीचों बीच से कर्क रेखा भारत के बीचों बीच से होकर गुजरती है, और इस प्रकार से उष्णकटिबंधी भारत की क्या है, जलवायु। मानसूनी हम इसे क्यों कहते हैं, क्योंकि मानसूनी हवाओं के कारण ही भारत में क्या होती है, वर्षा होती है, या भारत के भूभाग मानसूनी हवाओं से क्या होते हैं, प्रभावित होते हैं। तो इस प्रकार से भारत की जलवायु को उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु कहना ज़्यादा सही प्रतीत होता है। तो सबसे सही आपका क्या है, उष्णकटिबंधीय मानसूनी, लेकिन विकल्प के अनुसार यहाँ पर कौन सा उत्तर सही है, मानसूनी है भारत में। और बंजर, बंजर सूखे ठंडे, तो जैसे ठंडे भी क्षेत्र होंगे, भारत का वह क्षेत्र जो ऊंचाई पर है, पर्वतीय जो राज्य हैं वहाँ पर बर्फ ढकी होती है, जो 3500 मीटर से ऊंचे पर्वत होते हैं, ऐसे पर्वतों का ऊपरी हिस्सा बर्फ से क्या होता है, ढका होता है, तो ठंडी जलवायु भी होगी। सूखा क्षेत्र ड्राई मुख्य भूमि भी भारत में है, जैसे राजस्थान में रेगिस्तान थार, ये सूखा क्षेत्र है, यहाँ पर वर्षा कम होती है, ये मरुस्थल या रेगिस्तान में बदल गया, बंजर भूमि, ठीक है। तो इस प्रकार से है आपकी जलवायु की व्याख्या की गई। तो ये विकल्प के अनुसार यहाँ पर मानसूनी है और सबसे सही क्या होता है, उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु। आगे बढ़ते हैं, अगला है अक्टूबर 2022 में भारत व्यापार संवर्धन संगठन के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ये जो आपका है, अगला जो आपका है कि ये 1922, ये अक्टूबर 1922, अरे अक्टूबर 2022 ये आपका है। ये 19 अक्टूबर की बात है, 19 अक्टूबर 2022, 19 अक्टूबर 2022 ईस्वी को व्यापार संवर्धन संगठन के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे चुना गया है? तो यहाँ पर आपका विकल्प सही है प्रदीप सिंह खरोला। किसको नियुक्त किया गया है? प्रदीप सिंह खरोला को। 19 अक्टूबर 2022 को प्रदीप सिंह खरोला को व्यापार संवर्धन, भारत व्यापार संवर्धन संगठन के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। यहाँ पर अगला है कि इस संगठन की स्थापना, ये आपका व्यापार संवर्धन संगठन की स्थापना 1970 ईस्वी में की गई और ये जो इसका मुख्यालय है प्रगति मैदान नई दिल्ली, प्रगति मैदान नई दिल्ली में इसका क्या है, मुख्यालय है। अब आगे यहाँ पर जैसे हमें ये जानना है कि ये मुख्य रूप से क्या करता है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, व्यापार को प्रोत्साहन देना इस संगठन का क्या है, मुख्य उद्देश्य है। तो उद्देश्य राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय जो व्यापार हैं आपके, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और इस व्यापार को बढ़ावा देना, बढ़ावा देना इस संगठन का क्या है, मुख्य उद्देश्य है। बढ़ावा देना मुख्य उद्देश्य है। ये हो गया आपका। और इसके अध्यक्ष प्रबंध निदेशक, बढ़ावा देना मुख्य उद्देश्य है। ये हो गया आपका व्यापार संवर्धन संगठन प्रदीप सिंह खरोला। आगे बढ़ते हैं, अगला जो हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे पुरानी फुटबॉल प्रतियोगिता है? ये प्रश्न आपसे पूछा गया। फाइव सी अरविंद ने दिया है उत्तर। चलिए बहुत अच्छा, अरविंद का उत्तर सही आ रहा है, दीप्ति का भी। आगे चलते हैं, ये अगला जो हमारा प्रश्न है ये कौन सा है कि निम्नलिखित में से भारत की सबसे पुरानी फुटबॉल प्रतियोगिता कौन है? ये सभी फुटबॉल से संबंधित हैं। फेडरेशन कप भी फुटबॉल से है, डूरंड कप भी फुटबॉल से है, बीसी राय ट्रॉफी भी है, संतोष ट्रॉफी, ये सभी फुटबॉल की प्रतियोगिताएं हैं। और इसमें जो है भारत की जो सबसे पुरा-, पुरानी है ये है आपका डूरंड कप। भारत की फुटबॉल की कौन सी प्रतियोगिता सबसे पुरानी है? तो सबसे पुरानी जो प्रतियोगिता है वो है आपकी डूरंड कप।
तो चलिए आगे यहाँ पर हम देखते हैं डूरंड कप के बारे में। अठारह सौ अठासी ईस्वी में, अठारह सौ अठासी ईस्वी में ये डूरंड कप आपका क्या हुआ था, शुरू किया गया था। डूरंड कप प्रतियोगिता कब से शुरू हुई? अठारह सौ अठासी। बाकी जैसे आपको बताया गया ये फेडरेशन, ये भी आपका फुटबॉल से है। बीसी राय ट्रॉफी ये भी आपका फुटबॉल से है। संतोष ट्रॉफी ये भी फुटबॉल से है। लेकिन सबसे पहले सबसे पुरानी फुटबॉल फुटबॉल प्रतियोगिता डूरंड कप है। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। अगला जो हमारा प्रश्न है ये है मेकापति विक्रम रेड्डी, जो जून 2022 में आंध्र प्रदेश के आत्मापुर निर्वाचन क्षेत्र से विधानसभा सदस्य बने, ये किस राजनीतिक दल से थे? ये आपका ये उस समय का करंट था, वाई एस आर कांग्रेस पार्टी से ये क्या थे, राजनीतिक दल से संबंधित या सदस्य बने हुए थे। तो इस प्रकार से देखिए इस सत्र में जो आपका हुआ है पेपर, लगभग हर पेपर में इस तरह से जो वर्तमान में देश में कहीं भी एक चुनाव लड़े वहाँ पर जीते, तो इस तरह का एक प्रश्न हमेशा बना हुआ है हर सेट में आपका। तो वाई एस आर कांग्रेस पार्टी से आंध्र प्रदेश के आत्मापुर निर्वाचन क्षेत्र से विधानसभा सदस्य बने थे। चलिए आगे देखते हैं अगला जो हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु ऊष्मा की सबसे अच्छी चालक होती है? ऊष्मा की सबसे अच्छी चालक जो आपका है, एक विकल्प सोडियम दिया है, एक गोल्ड, एक आयरन, एक सिल्वर, और सिल्वर सबसे अच्छी आपकी क्या होती है, ऊष्मा की चालक होती है। तो सबसे अच्छी चालक ऊष्मा की कौन होती है? तो सबसे अच्छी चालक सिल्वर होती है। चलिए भाई आठ का डी उत्तर आ भी रहा है सबका, तो सही भी है ये। ऊष्मा की सबसे अच्छी चालक कौन होती है? सिल्वर, चांदी जिसे हम कहते हैं। और सिल्वर को हम एजी के रूप में लिखते हैं, एजी, और इसका परमाणु क्रमांक आपका 47 होता है। ठीक, ये सोडियम है, परमाणु संख्या इसकी 11 है। गोल्ड को एयू हम 79 होता है। ये आपका आयरन है। ये सभी धातु हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा सुचालक चालक कौन होता है? सिल्वर। और कुचालक में आपका जैसे सीसा हो गया, सीसा आपका ये कुचालक है। सबसे अच्छा कुचालक कौन माना जाता है? ये आपका सीसा है, सीसा कुचालक। और चालक या सुचालक में कौन सा हो गया आपका? सिल्वर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी प्रकार से। अगला जो हमारा प्रश्न है, जब किसी परिवार की आय मूलभूत जीवन स्तर को बनाए, बढ़िया प्रश्न है भाई। जब किसी परिवार की आय मूलभूत जीवन स्तर जैसे भोजन है, आश्रय है, आवास है, को बनाए रखने के लिए आवश्यक राशि से कम हो जाती है तो इसे क्या कहा जाता है?
यानी इसमें निर्धनता है, कौन सी निर्धनता? ये पीढ़ीगत निर्धनता कहलाएगी कि सापेक्ष निर्धनता कहलाएगी कि निरपेक्ष निर्धनता कि परिस्थित जन निर्धनता। निर्धनता के कई प्रकार हैं और उसी प्रकारों में से ये विकल्प आपका दिया गया है कि जब किसी परिवार की आय मूलभूत जीवन स्तर जैसे भोजन, आश्रय, आवास को बनाए रखने के लिए आवश्यक राशि कम हो जाती है तो ऐसी निर्धनता आपकी क्या कहलाती है? निरपेक्ष निर्धनता के नाम से जानी जाती है। एब्सोल्यूट पॉवर्टी के नाम से क्या होती है? जानी जाती है। अब यहाँ पर क्या है कि जैसे पीढ़ीगत निर्धनता क्या है, जैसे दो पीढ़ी तक यदि आप गरीब हैं, गरीबी रेखा से नीचे हैं, दो पीढ़ी, यहाँ पर पीढ़ी से ही मतलब है, दो पीढ़ी तक आप क्या हैं, गरीब हैं, तो या गरीबी रेखा, गरीबी रेखा से नीचे हैं, गरीबी रेखा से नीचे हैं, तो क्या कहा जाता है इसे? इसे कहा जाता है पीढ़ीगत निर्धनता। यहाँ दो पीढ़ी का माना गया। अगला है जैसे सापेक्ष निर्धनता आपकी क्या है, सापेक्ष यानी रिलेटिव जो आपकी निर्धनता है कि जब किसी व्यक्ति की आय, जब किसी व्यक्ति की आय जो है पचास प्रतिशत तक कम हो जाए, कितने प्रतिशत तक कम हो जाए, पचास प्रतिशत तक क्या हो जाए, कम हो जाए, और वो अपनी मूल आवश्यक आवश्यक चीज़ों को भी न जुटा पाए, तो ऐसी निर्धनता क्या है, सापेक्ष। आय कितना कम हो जाए, पचास प्रतिशत तक आय क्या हो जाए, कम हो जाए, आय कम हो जाए, ठीक है। और ये आपका है। अगला है परिस्थित जन निर्धनता क्या है। परिस्थित जन का मतलब स्थित जन से हम समझ सकते हैं इसे। स्थित जन का मतलब ये होता है जैसे एकाएक कोई ना कोई घटना हो गई, जैसे मान लीजिए कोई आपका अकाल पड़ गया या जैसे कोरोना जैसी महामारी आ गई, तो वो स्थित जन है। और उस दौरान यदि आप अपनी आवश्यकता अनुसार वस्तुओं का उपभोग नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसी निर्धनता आपकी क्या होती है, पारिस्थित जन निर्धनता कहलाती है। यानी ये आकस्मिक घटनाओं के घटित होने के बाद होती है। कोई आकस्मिक आकस्मिक घटना घटित हो जाए और उससे निर्धनता को हम क्या कहते हैं, पारिस्थितिक जन निर्धनता कहते हैं। चलिए ये था निर्धनता, आगे हम बढ़ते हैं। अगला है महामस्तकाभिषेक। देखिए ये कई रूपों में आपसे पूछा गया महामस्तकाभिषेक। फिर आपका प्रश्न आ गया कि महामस्तकाभिषेक कितने वर्ष पर होता है। चलिए भाई उत्तर अब नहीं आ रहा है, उत्तर दीजिए। ये आपका है दसवां प्रश्न आ गया है।
महामस्तकाभिषेक के बारे में बताइए भाई। चलिए, तो महामस्तकाभिषेक जैन त्योहार है जो प्रत्येक यहाँ पर हो जाएगा बारह वर्षों में एक बार मनाया जाता है। तो यह आपका विकल्प कौन सा सही होगा? तीसरा, महामस्तकाभिषेक जैन त्योहार है। ये आपका कर्नाटक राज्य है। कौन सा राज्य है? कर्नाटक राज्य। और कर्नाटक राज्य में है आपका विंध्यगिरि पहाड़ी, विंध्यगिरि पहाड़ी है, विंध्याचल नहीं, विंध्यगिरि पहाड़ी है आपकी। और इसी पहाड़ी में श्रवणबेलगोला गुफा आपकी, श्रवणबेलगोला गुफा है। और श्रवणबेलगोला गुफा के सामने ये जैन धर्म से संबंधित है, गोमतेश्वर की मूर्ति है। गोमतेश्वर, गोमतेश्वर की ग्रेनाइट की क्या है आपकी, ग्रेनाइट पत्थर की क्या है, एक ग्रेनाइट पत्थर की एकाश्म मूर्ति है, एकाश्म मूर्ति है। और इसी मूर्ति पर क्या होता है, महामस्तकाभिषेक। कितने वर्ष पर? ग्यारह अरे बारह वर्ष पर। और इन्हें क्या किया जाता है, दूध दही आदि से क्या किया जाता है, स्नान कराया जाता है। ये जैनियों का क्या है, एक त्योहार है। और ये जो मूर्ति है सत्तावन फीट ऊंची, सत्तावन फीट ऊंची मूर्ति है। सत्तावन फीट क्या है, ऊंची है। चलिए, ये सत्तावन फीट ऊंची मूर्ति है और एकाश मूर्ति है। ये हो गया। कई बार ही आपका प्रश्न घुमा के पूछता रहता है। आगे चलते हैं। अगला जो हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने, बढ़िया एक प्रश्न आया, निम्नलिखित में से किसने वज्र पर प्रस्तावित हमले के बारे में सलाह लेने के लिए बुद्ध से मुलाकात की? ये जो इतने आपके दिए गए हैं, वज्र संघ था, वज्र संघ पर प्रस्तावित हमले के बारे में सलाह लेने के लिए बुद्ध से क्या किया था, मुलाकात किया था महात्मा बुद्ध से। तो यहाँ पर राधा गुप्त हैं, वत्सकार हैं, अशोक हैं, यश हैं। तो कौन सलाह लिया था? तो इसका उत्तर देखते हैं भाई, कोई देता है, बढ़िया प्रश्न है। चलिए भाई, तो कोई उत्तर अभी आया नहीं, तो चलिए हम ही बताते हैं इसका उत्तर। ये जो आपका है, इसने वज्र पर प्रस्तावित हमले के बारे में सलाह लेने के लिए बुद्ध से मुलाकात की, तो ये हैं वत्सकार। और वत्सकार किसके मंत्री हैं, सेनापति किसके हैं? तो ये हैं आपके हर्यक वंश, या जिसे हम कहते हैं पितृहंता वंश। हर्यक वंश या इसी को क्या कहते हैं, पितृहंता वंश के नाम से जाना जाता है।
पितृहंता वंश। और इस वंश के एक शासक थे अजातशत्रु, अजातशत्रु। और अजातशत्रु के ये सेनापति मंत्री थे वस्सकार। और इन्होंने सलाह लिया वज्ज पर। वस्सकार की विशेषता है कि ये निपुण एक राजनीतिक भी था। इसने क्या किया, लिच्छवियों को पराजित करने के लिए उनमें फूट डाल दिया। लिच्छवियों को पराजित करने के लिए, पराजित करने के लिए, पराजित करने के लिए फूट डाला था। ये भी आपसे पूछा जाता है, लिच्छवियों को पराजित करने के लिए फूट किसने डाली थी लिच्छवियों में? तो फूट डाली थी वस्सकार ने। और वस्सकार आपका किसका मंत्री है? ये आपका है अजातशत्रु का। और साथ ही साथ वज्जी, वज्ज पर प्रस्तावित हमले के बारे में सलाह लेने के लिए इन्होंने बुद्ध, महात्मा बुद्ध से मुलाकात किया। और साथ ही वज्ज संघ, जो वज्जी को पराजित करने के लिए, पराजित करने के लिए इन्होंने यंत्र का भी प्रयोग किया करने के लिए रथ मूसल, रथ मूसल ये पहने हथियार थे जिसमें आरियां जैसे लगी होती थी, रथ मूसल और महाशिला कंटक, महाशिला कंटक हथियार का उपयोग किया। कहने का मतलब ये महाशिला कंटक पत्थर फेंकने वाली एक चिन्ह थी, ये पत्थर फेंकती थी। और रथ मूसल ये नुकीले पहने थे, धारदार चाकूदार ये क्या था, हथियार हुआ करता था। और महाशिला कंटक क्या है, यह पत्थर फेंकने वाला एक यंत्र था। तो इसका उपयोग किया किसने, वस्सकार ने, किसके विरुद्ध, वज्र के विरुद्ध। और लिच्छवियों को में फूट डालकर उनसे उन पर अपना क्या किया, अधिकार किया। प्रसेनजित वाजिरा थी, वाजिरा, वाजिरा के साथ भी किया, वजीरा, वजीरा के साथ विवाह किसने किया भाई, अजातशत्रु। ये हो गया आपका वस्सकार की विशेषता। किसके मंत्री थे, अजातशत्रु। और यही अजातशत्रु हैं जिसने सोन और गंगा नदी के मध्य जो पाटल ग्राम था वहीं पर पहली बार इन्होंने एक दुर्ग अपना बनाया और उसके महत्व को समझा। बाद में उदय ने उसी को अपने क्या किया, राजधानी के रूप में विकसित किया, जिसे पाटलिपुत्र कहा गया। तो आगे हम चलते हैं। अगला जो हमारा प्रश्न है, बाल विवाह निषेध विधेयक 2021 लड़की की आयु 18 से बढ़ाकर वर्ष करने का प्रस्ताव करता है। तो यहाँ पर जो आपका विकल्प है कौन सा सही होगा?
तो बारह ईयर्स ये है दसवें का सी, दसवां नहीं भाई ये बारहवां प्रश्न है। और ये आपका है लड़की की आयु अठारह से बढ़ाकर इक्कीस वर्ष करने का प्रस्ताव करता है। और ये है कौन सा विधेयक? बाल विवाह निषेध संशोधन विधेयक दो हज़ार इक्कीस। अब इसके लिए इसके लिए दो हज़ार बीस ईस्वी में थोड़ा सा इस पर प्रकाश डाल देते हैं। दो हज़ार बीस ईस्वी में जया जेटली जया जेटली की अध्यक्षता में, जया जेटली की अध्यक्षता में समिति का गठन किया गया। समिति का क्या हुआ? गठन किया गया। और इस समिति की रिपोर्ट के आधार पर, इस समिति की रिपोर्ट के आधार पर दो हज़ार इक्कीस ईस्वी में, दो हज़ार इक्कीस ईस्वी में ये अधिनियम पारित हुआ। यह अधिनियम क्या हुआ? पारित हुआ। यह अधिनियम पारित हुआ। ये है आपका पहली बार उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में, उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में पंद्रह से अठारह और अठारह से इक्कीस वर्ष किया गया था। यहाँ पर लड़कों और लड़कियों की आयु से संबंधित है। पंद्रह से क्या किया गया था? अठारह वर्ष और अठारह से फिर इक्कीस वर्ष। दो हज़ार इक्कीस में क्या किया गया? जो अठारह वर्ष थी लड़कियों की, इसे क्या कर दिया गया? अब इक्कीस वर्ष, यानी लड़के और लड़कियों की आयु अब कितनी? इक्कीस वर्ष किया गया। तो ये हो गया पंद्रह से अठारह वर्ष जो थी ये लड़की, और अठारह से जो इक्कीस किया गया ये लड़कों की। तो ये हो गया। अब इसी को दो हज़ार इक्कीस में क्या किया गया? इक्कीस इक्कीस वर्ष कर दिया गया, इक्कीस इक्कीस वर्ष। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो हमारा प्रश्न है ये है, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य रूप एक अद्वितीय नृत्य रूप है क्योंकि इसमें कलाकार महिलाओं के रूप में तैयार होते हैं और ये ओडिशा के मुख्य, ओडिशा के कुछ हिस्से में लोकप्रिय हैं। कौन सा यह नृत्य है जिसमें क्या है, इसमें कलाकार महिलाओं के रूप में तैयार होते हैं और ये आपका है गोटीपुआ। ये कौन सा नृत्य है? गोटीपुआ। और गोटीपुआ है कहाँ का? गोटीपुआ है ओडिशा। गोटीपुआ किस राज्य का है भाई? ओडिशा का है। ये लिखा भी है, ओडिशा के कुछ हिस्सों में लोकप्रिय है। तो वो गोटीपुआ है जिसमें लड़के क्या होते हैं, लड़कियों के भेष में नृत्य करते हैं और ये आपका नृत्य कृष्ण को समर्पित है। कृष्ण को समर्पित है, यानी कृष्ण को समर्पित। समर्पित का मतलब जो आपका पुरी जगन्नाथ मंदिर है उसी से संबंधित ये आपका क्या है, नृत्य है। तो ओडिसी का यह एक प्रकार से अग्रगामी भी माना जाता है। ओडिसी का ये क्या माना जाता है, अग्रगामी भी माना जाता है कि इसके पहले एक नृत्य होता था जिसका नाम क्या है, गोटीपुआ। गोटीपुआ कहाँ का है, ओडिशा का है। चलिए, ये जो थेयम है यहाँ पर, थेयम आपका कई बार विकल्प में आ चुका, केरल में है। ये बिहू आपका हो ही चुका है, असम है। और ये आपका फुगदी जो है आपका गोवा, फुगदी कहाँ पर है, गोवा में। ये हो गया। ये सभी आपके नृत्य हैं जो कहाँ कहाँ किन राज्यों में होते हैं। आगे चलते हैं। अंतिम पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था? अंतिम यानी बारहवीं, बारहवीं जो पंचवर्षीय योजना है ये आपके अंतिम मानी जाती है। ये दो हज़ार, दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह तक की इसकी अवधि थी। 2012 से क्या थी, 17, ये इसकी अवधि थी, अवधि थी। और इसका जो उद्देश्य है क्या रखा गया था, त्वरित, सतत और अधिक समावेशी विकास। तीसरा यहाँ पर आपका विकल्प सही है, त्वरित, सतत और अधिक समावेशी विकास ही इसका क्या था, मुख्य उद्देश्य था, मुख्य लक्ष्य था। और ये शुरू हुआ 2012 से 2017 और इसी समय 2014 में योजना आयोग को भंग करके 2015 में नीति आयोग आपका क्या किया गया, बनाया गया। नीति आयोग भंग कब हुआ योजना आयोग, 2014 ईस्वी योजना आयोग को भंग किया गया, योजना आयोग। और एक नया आयोग बनाया गया जिसे क्या कहा गया, नीति आयोग 2015 में। इसी प्रकार से मोंटेक सिंह अहलूवालिया इसके क्या बने, अंतिम योजना आयोग के अंतिम आपके उपाध्यक्ष बने। और योजना बारहवीं पंचवर्षीय योजना अंतिम पंचवर्षीय योजना भी मानी जाती है। आठ दशमलव दो प्रतिशत विकास का लक्ष्य रखा गया, आठ दशमलव दो प्रतिशत विकास का लक्ष्य रखा गया। ये सब बारहवीं पंचवर्षीय योजना का है। आगे बढ़ते हैं। अगला जो दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में की अध्यक्षता में लाहौर कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की मांग को औपचारिक रूप दिया। तो दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ लाहौर में, इसकी अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था, जवाहरलाल नेहरू। और ये रावी नदी, रावी नदी के बाएं तट पर, रावी नदी के बाएं तट पर, इस तरह भी आपसे पूछा गया, रावी नदी के, रावी नदी के बाएं तट पर ये सम्मेलन हुआ, बाएं तट पर सम्मेलन हुआ। और कब हुआ? उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। और 26 जनवरी 1930 ईस्वी, 26 जनवरी 1930 स्वतंत्रता दिवस मनाने का समय निर्धारित किया गया। स्वतंत्रता, स्वतंत्रता दिवस मनाने का क्या किया गया? निर्णय लिया गया। तो यही है आपका 26 जनवरी। ये दो मुख्य यहाँ की बातें हैं। ये बराबर लगातार प्रश्न आपके ये पूछते रहते हैं, क्या क्या इसमें किया गया। पूर्ण स्वराज की मांग की गई, पूर्ण स्वराज एक, और दूसरा ये आपका 26 जनवरी 1930 स्वतंत्रता दिवस मनाया जाएगा। और इसकी अध्यक्षता किसने किया? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया। चलिए आगे देखते हैं। अगला जो हमारा प्रश्न है, सुपरमार्केट जैसे आजकल खूब भाई प्रचलन में है, संचालन की एक सीमा होती है, सीमा बताएं कौन सी संचालन की सीमा होती है, इसको यहाँ पर जानना है। जो भी आपके हैं सुपरमार्केट, पहला विकल्प है एक ग्राहक को एक, एक ही स्थान पर विभिन्न ब्रांडों का सामान मिल सकता है। तो सुपरमार्केट में ये होता है भाई कि आपको विभिन्न ब्रांड के सामान एक स्थान पर क्या होते हैं, मिल जाते हैं, ये बात सही है। सुपरमार्केट को शुरू करने और चलाने के लिए एक बड़ी मात्रा में पूंजी आवश्यक है। सुपरमार्केट के संचालन की एक सीमा बताएं, सीमा कहाँ तक है भाई? तो ये आपका हो गया। एक है वे मानक गुणवत्ता वाली वस्तुएं प्रदान करते हैं, वे मानक गुणवत्ता वाली वस्तुएं प्रदान करते हैं, वे सामानों की एक विस्तृत श्रृंखला को संभालते हैं, ये श्रृंखला भी वहाँ पर होती है, गुणवत्ता वाले भी होते हैं, यानी आप कम मूल्य से लेकर अधिक मूल्य के वस्तु भी वहाँ पर क्या कर सकते हैं, खरीद सकते हैं। लेकिन जैसे क्या है, यहाँ पर एक सीमा जो आपकी है कि सुपरमार्केट को शुरू करने चलाने के लिए बड़ी मात्रा में पूंजी आवश्यक है, ये आपका यहाँ पर यही विकल्प आपका क्या होगा, सही होगा। तो चलिए आगे चलते हैं। अगला जो हमारा प्रश्न है, राष्ट्रीय कृषि ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड का उद्देश्य, नाबार्ड का उद्देश्य है उद्योगों के, उद्योगों के प्रचार और विकास के लिए ऋण अन्य सुविधाएं प्रदान करना। तो यहाँ पर ये किससे संबंधित है, शहरी है, बड़े क्षेत्र हैं कि आलीशान या ग्रामीण क्षेत्र। तो जो नाबार्ड है ये इसका नाम ही राष्ट्रीय कृषि ग्रामीण विकास बैंक, तो ये आपके किससे संबंधित है, ये ग्रामीण क्षेत्र से संबंधित है, जिसकी स्थापना 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी ईस्वी, 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी ईस्वी, मुख्यालय इसका मुंबई, मुख्यालय कहाँ पर है, मुंबई।
और उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में, उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में, और वो भी नवंबर उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में श्रीमती इंदिरा गांधी द्वारा ये देश को क्या किया गया, समर्पित किया गया, श्रीमती इंदिरा गांधी। यानी उस समय प्रधानमंत्री अगर पूछा जाए तो कौन? श्रीमती इंदिरा गांधी। चलिए आगे देखते हैं। ये हो गया आपका कृषि से संबंधित बैंक है ये। निम्नलिखित में से किसे कथक में उनके योगदान के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? तो यहाँ पर जो कथक नृत्य से संबंधित हैं वह है सुनैना, सुनैना हजारीलाल, सुनैना हजारीलाल हैं। और इन्हें जो है पद्मश्री से सम्मानित किया गया किस नृत्य से संबंधित? कथक नृत्य से। बाकी ये जो टंक, टंकेश्वर हजारिका बोल बयान हैं, जोगेन दत्ता बयान हैं और आपके सरोदी सैकिया हैं, ये सभी आपके एक नृत्य है असम का शास्त्रीय नृत्य जिसे हम कहते हैं सत्रिया। ये क्या कहते हैं? सत्रिया। ये तीनों लोग सत्रिया नृत्य से संबंधित हैं। और सत्रिया कहाँ का है? असम। कहाँ का? असम का। ठीक है, ये शास्त्रीय नृत्य, ये हमारे देश का आठवां शास्त्रीय नृत्य है, आठवां। और ये आपका आठवां शास्त्रीय नृत्य, आठ शास्त्रीय नृत्य में दो हजार, दो हजार बीस, ठीक है, ये हो गया आपका दो हजार दस, ठीक है, ये आपका आठवां शास्त्रीय नृत्य। चलिए आगे देखते हैं, सुनैना हजारीलाल ये इससे संबंधित है। अगला जो प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत एक नागरिक को कोई भी उपजीविका या व्यापार करने की स्वतंत्रता है? कौन सा ऐसा अनुच्छेद है यहाँ पर? जैसे एक है आपका आर्टिकल 19 आपका है वन जी है, एक अनुच्छेद आपका ये आपका ट्वेंटी सी आपका ये है आपका आर्टिकल ट्वेंटी वन एफ और आर्टिकल आपका ट्वेंटी टू बी। तो यहाँ पर जो भी है इसमें जो सही आपका विकल्प है ये आपका अनुच्छेद स्वतंत्रता का जो अधिकार है ये आपका कौन सा है? अनुच्छेद 19 है। और ये क्या करता है? नागरिकों को कोई भी उपजीविका या व्यापार करने की क्या करता है? स्वतंत्रता देता है। ठीक है, अनुच्छेद 20 दोष से संबंधित है, आपको ये बताया जा चुका है। 21 गरिमामय जीवन जीने का क्या करता है? अधिकार देता है। और अनुच्छेद आपका जो 22 है अनुच्छेद गिरफ्तारी निरोध से संरक्षण देता है। अनुच्छेद 22 गिरफ्तारी या निरोध से क्या करता है? संरक्षण देता है। और इसी इक्कीस का में जोड़ा गया है छः से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करना। नवासीवें संविधान संशोधन 2002 द्वारा ये भी आपको बताया जा चुका है। ये प्रश्न हो ये हैं जहाँ भी आया व्याख्या की गई है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन मार्च 2022 में उत्तराखंड के मुख्यमंत्री बने? तो मार्च 2022 में पुष्कर सिंह धामी उत्तराखंड के क्या बने थे? मुख्यमंत्री बने थे। ये ध्यान रखिएगा, मार्च 2022 में उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन बने? तो उत्तराखंड के मुख्यमंत्री बने पुष्कर सिंह धामी। ये थे हमारे आज के 20 प्रश्न। चलिए एक बार हम देख लेते हैं भाई सबको। अरविंद पांडे 19 का ए। चलिए भाई, अरविंद पांडे ने लगभग प्रश्नों के उत्तर सही दिए। दीप्ति भी, दीप्ति है लगातार प्रश्नों का उत्तर दी और सही भी उत्तर आया। मधु हैं। चलिए आगे हम लोग पढ़ते हैं भाई। ये तो हमारा आज का 20 प्रश्न था और यदि आपको अच्छा लगा हो आप लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा भाई। और हम उम्मीद करते हैं कि ज़रूर लगभग आपके प्रश्न जहां व्याख्या, व्याख्या करने लायक हैं हम आपको व्याख्या किए बताए और एक से चार प्रश्न आपके क्या हुए तैयार हुए। बाकी कल इसी समय पर फिर उपस्थित होंगे। एक बार फिर सबको नमस्कार।